बच्चों, आज हम अध्ययन करेंगे गोपाल कृष्ण गोखले। गोपाल कृष्ण गोखले उदारवाद के प्रमुख नेता थे। इनके द्वारा सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की गई थी। महात्मा गांधी इनके विचारों से इतने अधिक प्रभावित थे कि इन्हें राजनीतिक गुरु मानते थे। इनके गुरु महादेव गोविंद रानाडे थे। इनके विचार ब्रिटिश सरकार के प्रति उदार होने के कारण ये उदारवादी दल के प्रमुख रहे। ब्रिटिश साम्राज्य को ये भारत के हित में समझते थे, लेकिन ब्रिटिश सरकार की अन्यायपूर्ण आलोचना कर, नीतियों की आलोचना करने में भी इन्होंने कतई परहेज नहीं किया। ब्रिटिश सरकार द्वारा 1894 ईस्वी में की गई घोषणा की पोल खोलते हुए कहा था, यदि अंग्रेज भारतीयों के साथ समानता का व्यवहार नहीं करेंगे तो उनका हमारी निष्ठा पर से सबसे बड़ा दावा समाप्त हो सकता है। तो बच्चों, आज हम इनका जीवन परिचय और इनके बारे में विस्तार से इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। गोपाल कृष्ण गोखले भारत के एक स्वतंत्रता सेनानी, समाज सेवी, विचारक और सुधारक थे। महादेव गोविंद रानाडे के शिष्य ये थे। वित्तीय मामलों की अद्वितीय समझ और उस पर अधिकार पूर्वक बहस करने की क्षमता होने के कारण इन्हें भारत का ग्लैडस्टोन भी कहा जाता है। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस में ये सबसे प्रसिद्ध उदारवादी थे। चरित्र निर्माण की आवश्यकता से पूर्णतः सहमत होकर इन्होंने 1905 में सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की ताकि नौजवानों को सार्वजनिक जीवन के लिए प्रशिक्षित किया जा सके। इस संगठन का प्रमुख उद्देश्य भारत की सेवा के लिए राष्ट्रीय प्रचारक तैयार करना और संवैधानिक उपायों से भारतीय जनता के सच्चे हितों को प्रोत्साहित करना था। गोखले का मानना था कि वैज्ञानिक और तकनीकी शिक्षा भारत की महत्वपूर्ण आवश्यकता है। स्वसरकार व्यक्ति की औसत चारित्रिक दृढ़ता और व्यक्तियों की क्षमता पर निर्भर करती है। महात्मा गांधी इन्हें अपना राजनीतिक गुरु मानते थे।
तो बच्चों, इसमें हमने इस स्लाइड के माध्यम से जो आपके वन वर्ड का तीन क्वेश्चन बन रहे हैं। First, servant of India society की स्थापना किसके द्वारा और कब की गई? दूसरा जो प्रश्न आपका तैयार हो रहा है, महात्मा गांधी अपना राजनीतिक गुरु किसे मानते थे? तीसरा जो प्रश्न है वो है, गोपाल कृष्ण गोखले किसके शिष्य थे? और चौथा जो प्रश्न हम बना सकते हैं, उदारवादियों के प्रमुख नेताओं के नाम बताइए। कोई से भी दो बताने हैं तो आप गोपाल कृष्ण गोखले, दादा भाई नौरोजी बता सकते हैं। अब हम इनका देखेंगे जीवन परिचय। इनका जन्म कहाँ हुआ? इनका जन्म कोल्हापुर के एक ब्राह्मण परिवार में 9 मई अठारह को हुआ। पिता के असामयिक निधन ने गोपाल कृष्ण को बचपन से ही सहिष्णु और कर्मठ बनाया। देश की पराधीनता गोपाल कृष्ण को कचोटती थी। राष्ट्रभक्ति की अजस धारा का प्रवाह उनके अंतर्मन में सदैव रहता था। सच्ची लगन, निष्ठा, कर्तव्य परायणता की त्रिधारा के वशीभूत होकर कार्य करते और देश की पराधीनता से मुक्ति के प्रयत्न करते रहते थे। न्यू इंग्लिश स्कूल पुणे में अध्यापन करते हुए गोखले जी बाल गंगाधर तिलक के संपर्क में आए थे। 1886 में स्नातक बनने के उपरांत वे रानाडे द्वारा स्थापित एक स्कूल था, डेक्कन एजुकेशनल सोसाइटी के सदस्य बने। 20 वर्षों तक इस संस्था को अपनी सेवाएँ प्रदान की। इस सोसाइटी द्वारा संचालित विद्यालय के मुख्य अध्यापक, फर्ग्यूसन कॉलेज पूना के अध्यापक और प्रिंसिपल का पद इनके द्वारा संभाला गया। वे पूना सार्वजनिक सभा की त्रैमासिक पत्रिका के संपादक भी रहे। उन्होंने प्रथम बार 1889 में इलाहाबाद कांग्रेस के अधिवेशन में भाग लिया। 1897 में दीनशाह वाचा ने भारत सरकार और इंग्लैंड के सरकार के बीच भारतीय व्यय के बंटवारे के लिए नियुक्त वेल्बी आयोग के सम्मुख साक्ष्य दी।
1899 में वे बम्बई संविधान परिषद के लिए तथा 1901 से 1915 तक साम्राज्यकालीन विधान परिषद के लिए लगातार चुने जाते रहे। उनकी भाषण कला से सबको प्रभावित किया उन्होंने। परिषद में वे विपक्ष के नेता भी रहे। उन्होंने कांग्रेस के सच सचिव के रूप में भी कार्य किया। 1905 में बनारस अधिवेशन की अध्यक्षता की। 1906 में वे इंग्लैंड की जनता को बंग भंग से उत्पन्न स्थिति से अवगत कराने के लिए वहां गए। 1912 से 15 तक वे भारतीय लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष रहे। 1910 से लेके 1913 तक उन्होंने भारत में निशुल्क और अनिवार्य शिक्षा को लागू करने का प्रचार भी किया। तो बच्चों, हमने देखा किस तरह उन्होंने तत्कालीन कांग्रेस और उस समय जो संगठित संस्थाएँ थीं उनमें बढ़ चढ़कर भाग लिया और अपने विचारों का प्रचार किया, भारतीय जनता के हित में काम किया। 1886 में वो फर्ग्यूसन कॉलेज में अंग्रेजी के प्राध्यापक के रूप में डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी में सम्मिलित हुए। एम जी रानाडे के प्रभाव में आए। सार्वजनिक सभा पूना के सचिव रहे। एटीन नाइन्टी में कांग्रेस में उपस्थित रहे। 1896 में बेल्बी कमीशन में गवाही देने के लिए इंग्लैंड गए और 1899 में बम्बई विधानसभा के लिए और 1902 में इम्पीरियल विधान परिषद के निर्वाचित किए गए। वह अफ्रीका भी गए, वहाँ गांधी जी से भी मिले। उन्होंने दक्षिण भारत की भारतीय समस्याओं में विशेष दिलचस्पी ली। अपने चरित्र की सरलता, बौद्धिक क्षमता और देश के प्रति दीर्घकालीन स्वार्थहीन सेवा के लिए उन्हें सदा स्मरण किया जाएगा। वो भारत लोक सेवा समाज के संस्थापक और अध्यक्ष भी रहे। उदारवादी विचारधारा के वो अग्रणीय प्रवक्ता थे और 1915 में उनका स्वर्गवास हो गया था। अफ्रीका से लौटने के पश्चात वे राजनीति में सक्रिय हुए। महात्मा गांधी से उनका संपर्क हुआ और गोपाल कृष्ण गोखले के निर्देशन में सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की, जिसमें सम्मिलित होकर लोग देश सेवा कर सकते थे। पर इस सोसाइटी की सदस्यता के लिए गोखले एक जी ने एक सदस्य से कड़ी परीक्षा लेकर उसे सदस्यता प्रदान की थी। इस सदस्यता से संबंधित एक घटना है कि मुंबई म्यूनिसिपैलिटी में एक इंजीनियर थे, अमृतलाल वी ठक्कर उनका नाम थे, नाम था, और वे चाहते थे कि वो इस सर्वेंट ऑफ सोसाइटी के सदस्य बने और देश सेवा में अपना योगदान दें। लेकिन गोखले जी ने उनके प्रार्थना पत्र में ये लिखवाया कि आप इस सोसाइटी में तभी शामिल हो सकते हैं जब आप पूर्व में कार्यरत म्यूनिसिपैलिटी से इस्तीफा दे दें। और ये भी कहा कि एक व्यक्ति दो स्थानों पर पूरी कर्मठता से काम नहीं कर सकता, इसलिए आप पहले इस्तीफा दें और बाद में इस सदस्य की इस सोसाइटी की सदस्यता ग्रहण करें। अमृतलाल नागर को त्यागपत्र देकर ही इसकी सदस्यता प्राप्त हुई और वो कालांतर में जो उनका नाम इतिहास में आता है वो है ठक्कर बाबा के नाम से जाने गए। गोखले ने 1905 में आज़ादी के पक्ष में अंग्रेज़ों के समक्ष लाला लाजपत राय के साथ इंग्लैंड गए और अत्यंत प्रभावी ढंग से देश की स्वतंत्रता की बात कही। उनके राजनीतिक विचार उदारवादी थे। वे जनता की कठिनाइयों को सरकार के सामने और सरकार की कठिनाइयों को कांग्रेस के सामने रखते थे। इस प्रकार वे शासक वर्ग और शासित वर्ग के मध्य एक मध्यस्थ की भूमिका निभाते थे। अंग्रेज़ों की न्यायप्रियता, उदारता, निष्पक्षता में उनका अटूट विश्वास था।
उनका विचार था कि जिस दिन अंग्रेज़ों को ये विश्वास हो जाएगा कि भारतीय स्वशासन के योग्य हो गए हैं तो वो ऑटोमेटिक ही भारतीयों को स्वशासन प्रदान कर देगी। भारत की उन्नति के लिए वे ब्रिटेन के साथ संबंधों को उपयोगी मानते थे और उनका विश्वास था कि राजनीतिक उत्तेजना के बवंडरों से देश का उद्धार नहीं होगा। वे साधन और साध्य दोनों की पवित्रता में विश्वास रखते थे, लेकिन उन्होंने ब्रिटिश शासन और एंग्लो इंडियन नौकरशाही की भूमिका की आलोचना की, नमक कर पर कड़ा प्रहार किया। उन्होंने अंग्रेज़ों द्वारा उच्च पदों पर भारतीयों को नियुक्त नहीं किए जाने के संबंध में ब्रिटिश सरकार को स्पष्ट किया कि यदि ब्रिटिश सरकार भारतीयों के साथ अच्छा व्यवहार नहीं करेगी, अर्थात समानता का व्यवहार नहीं करेगी तो हमारी निष्ठा भी ब्रिटिश सरकार से समाप्त समझी जाएगी। सामाजिक क्षेत्र में भी उनके द्वारा सर्वेंट ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना करके समाज सेवा का कार्य किया गया। इस संस्था ने Srinivas Shastri, K Deodhar, N M Joshi, Hridaynath Kunzru जैसे महान समाज सेवक राष्ट्र को दिए थे। गोखले ने डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी के लिए भी कार्य किया। उन्होंने तकनीकी शिक्षा पर बल दिया और भारतीयों को विदेश में औद्योगिक व वैज्ञानिक ज्ञान प्राप्त करने के लिए भेजने का समर्थन किया, जिससे कि देश में वे लौटकर उद्योग धंधे स्थापित कर सके। वे निशुल्क और अनिवार्य शिक्षा के समर्थक थे। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि गोपाल कृष्ण गोखले एक उदारवादी दल के प्रमुख नेता थे, लेकिन इतिहास में उनके बारे में दो तरह की विचारधाराएँ प्रचलित हैं। एक ओर तो गोखले को सरकार ने छद्मवेशी विद्रोही कहा है, तो दूसरी ओर उग्रवादियों ने उन्हें कमज़ोर दिल वाला उदारवादी बताया है। मार्ले मिंटो अधिनियम जो बच्चों आप पढ़ेंगे आगे, उसमें जो मार्ले थे, मार्ले ने भी उन पर विश्वास नहीं किया और उन्हें कहा ये ताल देने वाला चिमटा है।
लेकिन तिलक ने, जो कि उनके विरोधी थे, प्रशंसा की। इसमें कोई संदेह नहीं कि वो एक सच्चे देशभक्त थे और भारत में उदा जो उदारवाद के उत्तम उदाहरण थे। महात्मा गांधी भी उनसे प्रभावित थे। उन्होंने भारतीय राजनीति के क्षेत्र में गोखले को अपना गुरु माना था। उन्होंने लिखा था कि राजनीति के क्षेत्र में गोखले मेरे सबसे ऊँचे आदर्श है।